Electric scooter सस्ते, electric scooter सस्ते, ये वीडियो तो काफी देखे, लेकिन यार एक वीडियो में सभी ब्रांड के जितने भी प्राइसिंग कम हुए उसकी लिस्ट हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, जिसके लिए काफी कस्टमर के कमेंट आ रहे थे। तो चलिए यार दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले जो हम प्राइसिंग के बारे में बताएंगे, और गाइज अगर आप दिल्ली से हो तो आपको तो यार सोने पे सुहागा ही होने वाला है। काफी डिस्काउंट दिल्ली में तो अभी स्टेट Subsidy मिल रही है, तो इस हिसाब से आपको अच्छी प्राइस देखने को मिलेंगी एंड सभी प्राइस एक्स शोरूम दिल्ली की रहने वाली है। तो चलिए यार सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट इलेक्ट्रिक बाइक के बारे में। एंड दोस्तों ये जो प्राइसिंग रहने वाली है वो 31 मार्च 2024 तक वैलिड रहने वाली है। और सभी ब्रांड ने टीवीएस, बजाज, हीरो विडा, एथर, इन्होंने अपने वेबसाइट पर नए प्राइस रिवील कर दिए हैं। तो फटाफट से वीडियो को भी लाइक कर दो। सबसे पहले टॉर्क मोटर्स की तरफ से क्रेटॉस आर इलेक्ट्रिक बाइक की प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं, जो कि दिल्ली एक्स शोरूम में one lakh twenty nine thousand triple nine मतलब एक लाख तीस हजार रुपए में आपको एक्स शोरूम प्राइस में देखने को मिलने वाला है। और देखा जाए तो टॉर्क मोटर्स की ये इलेक्ट्रिक बाइक बहुत ही पावरफुल है, अट्रैक्टिव लुक के साथ देखने को मिलती है। आप इनके वेबसाइट पर जाकर भी चेकआउट कर सकते हो कि आपके स्टेट में कितनी प्राइसिंग दिखा रहा है। उसके बाद बात करते हैं हीरो मोटोकॉर्प की तरफ से विडा Electric scooter के बारे में। सबसे पहला मॉडल आ जाता है विडा वी वन प्लस, जो हाल ही में लॉन्च हुआ है, जिसमें 143 किलोमीटर की रेंज है, 80 के एम पी एच का स्पीड है। दिल्ली एक्स शोरूम में उसकी प्राइसिंग 97,800 एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है। उसके बाद वी वन प्रो आ जाता है, जिसकी रेंज आपको 165 किलोमीटर की मिल जाती है। सेम आपको 80 के एम पी एच का स्पीड देखने को मिलेगा। इसकी प्राइसिंग 1,26,000 रुपीज आपको एक्स शोरूम प्राइस दिल्ली में देखने को मिल जाती है। अगर आपको ट्रस्टेड ब्रांड की Electric scooter लेनी है तो आप विडा की Electric scooter देख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं हम टीवीएस की तरफ से आई क्यूब Electric scooter के बारे में। ये भी एक ट्रस्टेड ब्रांड है और काफ़ी अच्छी Electric scooter मिल जाती है। टीवीएस आई क्यूब में आपको दो मॉडल देखने को मिलेंगे, आई क्यूब एंड आई क्यूब एस। और सबसे पहले इन्होंने extended warranty only one thousand rupees में 5 ईयर की एक्सटेंडेड वारंटी या सत्तर हजार किलोमीटर तक एक्सटेंडेड वारंटी आप कर सकते हो, जो कि 31 मार्च 2024 तक वैलिड रहने वाला है। टीवीएस आई क्यूब की प्राइसिंग एक लाख सत्रह हजार रुपए एक शोरूम दिल्ली में देखने को मिल जाती है। एंड सेकंड वाला मॉडल आई क्यूब एस, जिसकी प्राइसिंग एक लाख तेईस हजार रुपए देखने को मिल जाती है। छह हजार का डिफरेंट आपको दोनों मॉडल में देखने को मिल रहा है। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट Electric scooter के बारे में, बजाज की तरफ से Chetak Electric scooter. चेतक के बारे में बात करें तो बजाज की तरफ से दो मॉडल अभी अवेलेबल है, अर्बन एंड प्रीमियम। जो अर्बन आता है वो आता है आपको एक लाख पंद्रह हजार रुपये एक शोरूम में। इसकी रेंज आपको एक सौ तेरह किलोमीटर की मिलेगी, सेवेंटी थ्री के एम पी एच का स्पीड मिलेगा। उसके बाद आ जाता है प्रीमियम वाला, जो लेटेस्ट में आपको देखने को मिलेगा, थोड़े से फीचर्स वगैरह ज्यादा है। इसकी प्राइसिंग बीस हजार रुपए एक्स्ट्रा है, one lakh thirty five thousand ex showroom में आपको देखने को मिल जाता है। और इसकी जो बैटरी है वो थोड़ी सी बड़ी होने के कारण इसकी रेंज भी थोड़ी सी बढ़ जाती है। 3.2 किलोवाट आवर की बैटरी है, जिसमें रेंज आपको 126 किलोमीटर की रेंज कंपनी क्लेम करती है, बट आपको आराम से 110 120 तो मिलने ही वाली है, क्योंकि ट्रस्टेड ब्रांड की Electric scooter है तो आपको अच्छी खासी रेंज भी मिलेगी। एंड नेक्स्ट सात आठ साल के लिए नो टेंशन रहना है। क्वालिटी मटेरियल इन्होंने यूज किया है, प्रीमियम क्वालिटी की Electric scooter इंडियन मार्केट में एक ही है बजाज की Chetak Electric scooter. और उसके बाद बात करते हैं अभी ओला इलेक्ट्रिक के बारे में। एंड उससे पहले वीडियो यहाँ तक देखे तो यार आप सभी को पता है वीडियो को लाइक करना है फटाफट से। ओला इलेक्ट्रिक के बारे में तो ऑलरेडी आप सभी को पता ही है, seventy nine thousand triple nine से इनका मॉडल शुरू होता है, जो कि one lakh twenty nine thousand triple nine में ओला एस वन प्रो तक आपको मॉडल तीन चार मॉडल आपको देखने को मिल जाते हैं। ओला की जरूरत नहीं आपको बताने की, ऑलरेडी काफी टाइम से ओला इलेक्ट्रिक के ऑफर चल रहे हैं। लेकिन ओला के Electric scooter में मेनली सर्विस में इशू आता है, उसमें काफी सेंसर इन्होंने यूज किए हैं, डिस्प्ले है और भी नए नए फीचर्स दिए हैं। इसकी वजह से कहाँ पर भी कुछ भी प्रॉब्लम, कुछ भी दिक्कत आती है ओला के Electric scooter में तो वो आपको आगे जाकर प्रॉब्लम कर सकता है। इसलिए मैं तो ओला को प्रेफर नहीं करता। बेस्ट फैमिली स्कूटर जो है एक ट्रस्टेड ब्रांड की होनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं एथर एनर्जी के बारे में। इनके भी वेबसाइट पर जो प्राइसिंग है वो आपको बता देता हूँ। एथर का 450 एस मॉडल जिसकी प्राइसिंग अंडर वन लाख रुपीज में आ चुकी है, ninety seven thousand five hundred forty seven rupees में आपको एक शोरूम प्राइस में दिल्ली में देखने को मिलेगा। उसके बाद एथर 450 एक्स में आपको दो मॉडल मिलते हैं, विदाउट प्रो पैक वाला थोड़ी सी रेंज आपको कम मिलेगी, जिसकी प्राइसिंग one lakh twenty five thousand है। प्रो पैक में आपको सिर्फ तीन हजार का डिफरेंट दिखा रहा है दिल्ली वालों के लिए। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में बोला कि अगर आप दिल्ली से हो तो यार सोने पे सुहागा है, भर भर के डिस्काउंट मिल रहा है। एक अप्रैल 2024 के बाद दिल्ली के लिए Subsidy क्या रहती है वो अभी तो किसी को पता नहीं है, बट एक अप्रैल 2024 से पहले दिल्ली वालों आप Electric scooter ले सकते हो, काफी कम दाम में मिल रहे हैं। महाराष्ट्र स्टेट में अभी जो है स्टेट Subsidy नहीं मिलती, तो जो भी मैंने प्राइसिंग बताई है उस प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंट आपको दूसरे स्टेट में देखने को मिल सकता है। आपको कौन सी Electric scooter की प्राइस जाननी है आप कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताना, आप कौन से स्टेट से हो वो भी जरूर बताना। इससे जो है मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा कि यार कितनी प्राइस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। सो गाइस ये थी कुछ आज की न्यू प्राइस अभी तक कंपनी ने अनवील की है, वो मैंने क्लियरली आपके साथ शेयर किए हैं। तो चलिए यार दोस्तों मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में।